हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे IRE XI versus SPA full stats plus info, यानी कि ireland XI vs spain के बीच जो ग्रुप ए का मैच खेला जाना है, मैच नंबर सात रहेगा। बारह सितंबर को ये मैच शाम पाँच बजे से स्टार्ट हो जाएगी। ये ECC International T10 की सीरीज चल रही है। वेन्यू जो रहेगा सेम रहेगा, कार्तमा ओवल कार्तमा का रहेगा। इस सर में इस सरफेस की बात कर ले पिच रिपोर्ट की, तो इस सरफेस में आपको दोनों इनिंग्स में अच्छे खासे रन दिख सकते हैं। बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, आपको डेथ ओवर के बॉलर को ज़्यादा एडवांटेज है। यहाँ पे डेथ ओवर के कुछ बॉलर यहाँ पे विकेट ले सकते हैं, पेसर बॉलर। और स्पिन को भी थोड़ी सी हल्की सी मदद है, जो अच्छे क्वालिटी के स्पिनर मिडिल ऑर्डर में आके कुछ विकेट लेके जा सकते हैं। बात कर ले एवरेज इनिंग्स की, तो यहाँ पे एवरेज इनिंग एक सौ पंद्रह की रहती है और प्रति मैच लगभग ग्यारह विकेट पिछले साल गिर रही थी। सेम वेन्यू में जो पिछले साल मैच हुई थी छियानवे मैचेस हुई थी, सैंतालीस चेस करने वाली जीती थी और छियालीस बैटिंग फर्स्ट करने वाली जीती थी, तीन not result रहा था। सेम वेन्यू में इस साल पाँच मैचेस हुए हैं, आप सेम कहानी ही दिख रही है, तीन चेस हुए हैं, दो बैट फर्स्ट। तो यहाँ पे जो टीम अच्छा खेलेगी वो टूर्नामेंट वो मैच जीत जाएगी। और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। आप लिंक से ही आए आ, आना चाहते हैं तो लिंक से ही आएंगे, क्योंकि आप विदाउट लिंक के आते हैं तो गलत चैनल में चले जाएंगे। कुछ हमारे नाम से फेक चैनल चल रहे हैं, तो आप बिल्कुल लिंक से ही आएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। हम बात कर लेते हैं आयरलैंड इलेवन की, जो कि कल के दिन दो मैचेस खेले थे, जहां से दोनों मैचेस जीत के आ रहे हैं। इनके तरफ से ओपन आए थे जॉन मैटचेंट, दस और नौ किए थे। सिमन लेंचेस एक मैच में ओपन आए, दूसरे मैच में नहीं आए थे, हम खेले थे बट नहीं आए थे क्योंकि लो स्कोर था, तो मैक्स बर्टन को प्रमोट कर दिया गया था, जो कि हमारे लिए ख़राब थी, क्योंकि हमने सिमन लिंच को लिया था और मैक्स बर्टन को हमने छोड़ दिया था रिस्क लेके, इसलिए हमारी टीम थोड़ी ख़राब गई थी। बट यही ओपन आने चाहिए आज के दिन। जो है दोनों में टीमें जो बराबर की है, कोई भी दोनों टीम टक्कर की है, आप समझ सकते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा। तो सिमन लिंच ओपन आएंगे, मैक्स बर्टन वन डाउन आएंगे, दो, दो यहाँ पे जारेड विल्सन थ्री डाउन आ सकते हैं। यहाँ पे चार नंबर चार इनके जो टॉप फोर है ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। और जारेड विल्सन आज के दिन खेलेंगे और दो ओवर की गेंदबाजी भी देंगे। ये जो है आज के दिन बॉलिंग कर सकते हैं। ये आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेगी, बिल्कुल आप इनको टीम में ट्राई करेंगे। कैमरन मल्ली जो कि ठीक ठाक सही ऑप्शन है, बहुत थोड़ा नीचे आते हैं, मिडिल ऑर्डर में आएंगे। स्कॉट मैकबाथ जो कि part time off spin bowling कर लेते हैं, अभी तक तो बॉलिंग नहीं की है, ना ही बैटिंग करने का मौका मिला है, क्योंकि इनकी इनकी टीम में वन साइडेड मैच जीती है। ये लगभग सात आठ विकेट से मैच जीत जाती है या दस विकेट से भी मैच जीत जाती है। तो अच्छे गए हैं। जॉन मैकनेली फर्स्ट मैच में खेले थे, दूसरे मैच में नहीं खिलाया गया। जेमी फार्मर्स जो है कि पहले मैच में खेले जिसमें दो ओवर की गेंदबाजी किए थे, आज भी खेल सकते हैं, दो ओवर की गेंदबाजी कर सकते हैं, आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी। दूसरे मैच में नहीं खिलाया गया था। मैथ्यू हेम्फेयर्स की बात कर ले तो आपके लिए इंपॉर्टेंट स्पिन बॉलर रहेंगे, पहला ओवर और मिडल ओवर में बॉलिंग करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करके देंगे। दो मैचेस में तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं। मिके ओरेली जो कि लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग है, पहला पावर प्ले का लास्ट ओवर और डेथ ओवर में बॉलिंग कर रहे हैं, लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग करके देंगे, एक अच्छे ये बॉलर हैं।
आपको डेथ में बॉलिंग देंगे। फिन कैथरलोट भी ओप, ओपनिंग गेंदबाजी करेंगे और डेथ में बॉलिंग करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट पिक रहेगी ये दो बॉलर। यहाँ से सियन रॉबर्टसन अगर खेलते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं, बाकी फिन कैथरलोट तो है ही। और सी मैकलो दो लास्ट मैच में दो विकेट लिए हैं, बट इनके एक्शन मुझे ठीक नहीं लग रहे थे, इनको विकेट मिले नहीं बल्कि दे दिया गया था, तो ज़्यादा ट्राई करने के लिए मैं नहीं कहूँगा। यहाँ पे आयरलैंड इलेवन की आप फुल स्टेट देख सकते हैं, जैसे कि अगर इनमें से कोई प्लेयर खेले तो आप यहाँ से ट्राई कर सकते हैं। देखेंगे जैक डिक्सन क्लब टी ट्वेंटी के और ओडीडी के क्लब के और अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप के यहाँ पे स्टेट्स में अवेलेबल है। अगर खेलते आज के दिन दिखे तो आप ट्राई कर सकते हैं, एज ए विकेट कीपर खेलते दिख सकते हैं। सेमन लिंच खेल ही रहे हैं, मैक्स बर्टन भी खेल रहे हैं, आप इन लोगों का पिछला स्टेट देखना चाहे तो देख सकते हैं। नाथन मैकग्योर अगर खेले तो आपके टीम में हंड्रेड परसेंट होने चाहिए, ओपनिंग करते हैं या तो वन डाउन आएंगे, बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी, एक अच्छे प्लेयर हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेते हैं। जॉन मैटचेट तो खेल ही रहे हैं, आप इनके पुराने स्टेट्स देख सकते हैं। जेमी फॉरवर्ड्स भी खेल रहे हैं, कैमरून वेली भी खेल रहे हैं, जॉन मैकनेली भी खेल रहे हैं, जारेड विल्सन भी खेल ही रहे हैं, स्कॉट मैकवेद भी खेल रहे हैं। यहाँ पे आप इनके पुराने स्टेट देख सकते हैं बिल्कुल। मैथ्यू एम्पायर्स भी खेल रहे हैं। यहाँ से शियन रॉबर्टसन भी लास्ट मैच में खेले, फिन कैथरलोट भी दोनों मैचेस में खेले। मुजम्मिल शहरजाद अगर जब भी खेलते देखिए आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए। इंडिया अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में इन्होंने इंडिया के खिलाफ इंडिया के खिलाफ तीन विकेट लिए, तो एक अच्छे प्लेयर हैं और अच्छे खासे बॉलिंग कर लेते हैं, right arm medium fast bowling करते हैं। मैकरोली भी खेल ही रहे हैं, इनके पुराने स्टेट्स आप देख सकते हैं। यहाँ से कर्सन मैकलोगी आप लास्ट मैच खेले थे, मुझे इनके स्टेट उतने अच्छे नहीं लगे हैं पिछले साल भी, और मैंने एक्शन भी इनके पिछले मैच में देखा, कुछ खास नहीं लगा। बात कर ले स्पेन की, जो कि एक अच्छी टीम है, ये भी दोनों मैचेस जीत के आ रही है, यानी कि आयरलैंड भी दो मैच जीत के आ रही है, ये भी दो मैच जीत के आ रही है। मोहम्मद बाबर इनके तरफ से ओपन कर रहे हैं, दोनों मैच में दो ओवर की गेंदबाजी भी की है, तो आपके लिए एक सीबीसी के अच्छी पिक रहेगी। मैंने यहाँ पे आपको बताना भूल गया कि इनके तरफ से जो सीबीसी के चॉइस रहेंगे, मैं आपको बता देता हूँ। इनके तरफ से जो सीबीसी के चॉइस रहेंगे यहाँ पे जो है एक जॉन मैटचेट भी अच्छे प्लेयर हैं, यहाँ से सीमेन लुइस भी है, मैक्स बर्टन। तो बैटिंग में आप तीनों को आप सीबीसी जीएल में कर सकते हैं, बट मेरी जो अच्छी पिक मैं देख रहा हूँ यहाँ पे जारेड विल्सन, जो कि थ्री डाउन आएंगे, दो ओवर की गेंदबाजी भी करेंगे, बिल्कुल आप इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग में यहाँ से देखिए फिन कैथरलोट जो कि डेथ में कर रहे हैं, ये भी एक अच्छे ऑप्शन है सीबीसी के लिए। जीएल के लिए मैं ये बता रहा हूँ। बाकी मैकरोली भी एक अच्छे ऑप्शन है और मैथ्यू हम्पायर्स भी ठीक ठाक सही ऑप्शन है, बट मैकरोली मैक और इल्ली और फिन कैथरलोट अच्छे ऑप्शन हैं। अब चलते हैं हम वहाँ पे फिर से वापस। <clears throat> तो यहाँ पे गुरविंदर सिंह फर्स्ट मैच में खेले थे। गुरविंदर सिंह को यहाँ पे आप देखेंगे तो पाँच पाँच रन फर्स्ट मैच में बनाए, दूसरे मैच में इनको नहीं खिलाया गया। आज़ाद भट्ट अगर खेलते हुए तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। हम ज़्यादा अगर खेलते हैं तो आप इनको टीम में ले सकते हैं। देखिए मेन बॉलर को जब तक बॉलिंग ख़राब नहीं करेगी तब तक इनको बॉलिंग नहीं मिलेगी। ये पार्ट टाइम बॉलर बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं। और ये आप देखें भी कि फर्स्ट मैच में प्रिंस दीवन की पिटाई हो गई थी तो उनके जगह हमजादार को कराया गया, दूसरा मैच में इनको बॉलिंग नहीं दिया गया। तो ज़्यादा आप इनको बिल्कुल टीम में ले सकते हैं, पर ज़्यादा ट्राई करने के लिए नहीं कहूँगा। सी मनोज माइल्स अगर ओपन आते हैं तो आप इनको टीम में ट्राई कर सकते हैं। फोर डाउन फर्स्ट मैच में आए थे, सेकंड मैच में ओपनिंग आए थे जिसमें चौवन चौबीस गेंदों में किए थे, अच्छे खासे हिट कर रहे थे, तो ओपन आते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद एहसान जो कि विकेट कीपिंग करते दिख सकते हैं और लो मिडिल ऑर्डर में आपको फिनिशिंग के रोल में दिख जाएंगे। आप ट्राई करना चाहे तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। डेनियल डॉयल कल्ले जो कि हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, फर्स्ट मैच में थोड़ा नीचे आए थे बट सेकंड मैच में थ्री डाउन आए थे, तो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगी, बिल्कुल आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। प्रिंस दीवान एक गेम चेंजर पिक रहेगी आपके लिए, तेरह किए थे फर्स्ट मैच में, आठ नंबर पे आए थे और सेकंड मैच में इनको बॉलिंग नहीं मिली, बट बॉलिंग अगर करते हैं तो आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेगी। मोहम्मद कमरान पर ज़्यादा ट्राई नहीं करना है। मोहम्मद कमरान जो कि एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, मैंने बताया ही था, इनके पास बहुत सारे वेरिएशन है, बट आज के दिन इनको सीवीसी करना थोड़ा रिस्की रहेगा। बिल्कुल आप जीएल में इनको एज ए टीम में ले सकते हैं, कुछ रन भी आपको दे सकते हैं क्योंकि ये रन भी बना सकते हैं। आप देखेंगे तो दोनों मैच में ओपनिंग, इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि ये ओपनिंग बॉलिंग कर लेते हैं, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और ओपनिंग में इन आयरलैंड के सामने अच्छी बल्लेबाजी है तो हो सकता है इनको खेल जाए। थॉमस वाइन जो कि एक आज के लिए जीएल पिक रहेगी, पाँचवां नौवां सातवां दसवां ओवर बॉल कर रहे हैं तो डेथ ओवर में बॉलिंग कर रहे हैं, तो थॉमस वाइन को लोग नहीं ले रहे हैं, आप जीएल में बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। आतिफ मोहम्मद के भी आप डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं एक ओवर और मिडिल ऑर्डर में, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी अगर पहले गेंदबाजी आती है तभी, नहीं तो आप रिस्क लेके छोड़ सकते हैं। यहाँ पे अब बात कर लेते हैं तो आतिफ मोहम्मद को जो है फर्स्ट मैच में जो है इनके राइट हैंड राइट हैंड में इनके जो है चोट लगी थी, हाथ में बहुत सारे ब्लड जा रहे थे, बट फिर भी ये सेकंड मैच खेले, तो आज देखना पड़ेगा आज खेलते हैं कि नहीं। बट ये लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि ये राइट हैंड राइट हैंड में इनकी चोट लगी है। एडम अलगर की बात कर ले तो फर्स्ट मैच में नहीं खेले थे, सेकंड मैच में खेले तो बट कुछ कराया नहीं गया। As a wicket keeper opening batsman domestic record है, आप लेना चाहे टीम में एज ए डिफरेंटल तो ले सकते हैं। गौरव महायावंशी की बात कर ले तो एक स्पिनर है, आप देखेंगे तो डोमेस्टिक में तो ठीक ठाक से ही रिकॉर्ड है, बट यहाँ पे दो ओवर की गेंदबाजी की है तो कुछ खास नहीं किए, छठा आठवां किए थे, अच्छी खासी पिटाई हो गई थी। आप लेना चाहे एज ए डिफरेंटल अगर खेलते हैं तो ले सकते हैं, बट खेलने के थोड़े आज कम चांस है। यहाँ पे आप बात कर ले स्पेन की फुल स्टेट्स जो उपलब्ध है यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले साल के, आप यहाँ पे ई सी एल के हैं। एडम अलगर का भी आप देख सकते हैं कि ओपनिंग ये डोमेस्टिक में तो ओपन करते हैं, बट कल के दिन इनको कुछ कराया नहीं गया। मोहम्मद एहसान, डेनियल डोयल कोल्ले, गुरविंदर सिंह, लॉर्नी वंस, देखिए लॉर्नी वंस स्क्वाड में शामिल है बट Dream11 में शामिल नहीं है, हो सकता है ये स्टैंड बाय हो, तो अगर कभी खेलते दिखे तो ट्राई करना, बट ज़्यादा अभी नहीं है इसको Dream11 में तो ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। हमजादार की बात कर ले तो हमजादार के भी खेल ही रहे, प्रिंस नेवर खेल रहे हैं, मोहम्मद कमरान भी खेल रहे हैं, सी मनोज माइल्स भी खेल रहे हैं। अगर ओपन आते तो ट्राई करना है। आजाद बट अगर खेले भी तो मैं ज़्यादा इनका ध्यान देने के लिए नहीं कहूँगा। आतिफ मोहम्मद खेल रहे हैं, गौरंग महावंशी के आप पिछला रिकॉर्ड देख सकते हैं ई सी एस के डोमेस्टिक के, थॉमस विनी भी खेल थॉमस वाइन भी खेल ही रहे हैं। तो हम चलते हैं अब Dream11 पे बाकी चीज़ें डिस्कस करेंगे।
तो यहाँ पे सबसे जो हम अभी है wicket keeping wicket keeping section में, जहाँ पे जो एक अच्छी पिक है मैक्स बर्टन, जिनको लोग थोड़ा कम ले रहे हैं, डी डॉयले कोहली को दे रहे हैं, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। अभी फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे एक ले रहा हूँ, बाकी देख रहा हूँ यहाँ पे क्या है। यहाँ पे देखिए सी मनोज माइल्स अगर ओपन आते हैं तभी हम ट्राई करेंगे, नहीं तो इनको हम छोड़ के जाएंगे। गुरविंदर सिंह अगर आते हैं, अगर ओपन आते हैं, प्लेइंग लिस्ट देखा जाएगा, उसके बाद ट्राई करना होगा तो ट्राई कर लेंगे। यहाँ पे सिमोन लिंच जो कि एक अच्छे हैं, यहाँ पे डिफरेंटल जाना है तो जॉन मैटचेट एक अच्छे प्लेयर हो सकते हैं, आपके लिए एक डिफरेंटल पिक हो सकती है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन ये तो बिल्कुल हमारे टीम में रहेंगे। जारेड विल्सन एक ऑप्शन है, देखिए ये जारेड विल्सन और सेम लिंच हमारे टीम में बिल्कुल रहेंगे। बाकी जॉन मैटचेट के बारे में सोचेंगे, अगर पहले आयरलैंड की बल्लेबाजी आती है तो जॉन मैटचेट के बारे में सोचेंगे। और सी मनोज माइल अगर ओपन आते हैं तभी हम ट्राई करेंगे, नहीं तो हम इग्नोर करके जाएंगे। बाकी हम यहाँ से जॉन मैटचेट को ले लेंगे। तो फिलहाल के लिए सी मनोज माइल के साथ ही जाते हैं, क्योंकि लास्ट मैच में ओपनिंग आके अच्छे खेले थे। हम ज़्यादा आपको पार्ट टाइम बॉलिंग देंगे, उतने बॉलिंग नहीं देंगे। मोहम्मद बाबर सबसे फर्स्ट चॉइस रहेगी। यहाँ से सी मोकला को लोग ले रहे हैं, आप लेना चाहे तो ले सकते हैं। तो फिलहाल के लिए अभी चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में देख लेते हैं। यहाँ से मोहम्मद कमरान एक इंपॉर्टेंट पिक, मैथ्यू हैम्पर एक इंपॉर्टेंट पिक, मिके ओरेली एक इंपॉर्टेंट पिक, एफ कैथरलोट हमारे एक गेम चेंजर पिक रहेगी जो कि एक अच्छी पिक है। यहाँ से अब ऑप्शन है आतिफ मोहम्मद और थॉमस वाइन। यहाँ से अब देखिए अगर पहले गेंदबाजी आती है तो आतिफ मोहम्मद हमारे टीम में बिल्कुल रहेंगे। अगर स्पेन की पहले गेंदबाजी आती है तो हमारे टीम में बिल्कुल रहेंगे। और यहाँ से अगर बाद में अगर आती है तो टॉम वेने रहेंगे हमारे डिफरेंटल, तो ये हमारी रहेगी। बाकी यहाँ से अभी फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे सेव जाते हुए हमजादार को लिया हूँ। यहाँ से अगर स्पेन के पहले बल्लेबाजी आ गई तो डी डोनियल को ले तो फिर हमारे हमें लेना होगा, बिल्कुल ये अच्छी पिक है। तो कुछ इस प्रकार से हमारी टीम है यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए। आप चाहेंगे यहाँ पे अगर तो हमजादार को छोड़ सकते हैं रिस्क लेके जीएल में, और यहाँ से थॉमस वाइन को ले सकते हैं। तो ये एक डिफरेंटल पिक रहेगी। तो फिलहाल के लिए हमजादार को मैंने यहाँ पे ले लिया हूँ। और आप सीबीसी की बात कर ले तो सीबीसी के लिए बेस्ट ऑप्शन की बात कर ले तो बेस्ट ऑप्शन जो रहेंगे मोहम्मद बाबर रहेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पे जारेड विल्सन सेकेंड ऑप्शन में हमने जारेड विल्सन को रखा हूँ। और थर्ड ऑप्शन में डी डॉयले कोहले, मैक्स बर्टन, सेमन लिंच, ये कुछ ऑप्शन है। स्कॉट मैकबेथ जो है ये भी एक अच्छी पिक रहेगी। यहाँ से देखिए मैथ्यू हेम्पर्स और एम यहाँ से फिन कैथरलोड और एम ओरेली, ये डिफरेंटल रहेगी जीएल में। तो कुछ इस प्रकार से फ़िलहाल के लिए मैंने जो है स्मॉल लीग में जो मैंने सोच रखा है कि यहाँ पे मैंने सी जो है मोहम्मद बाबर और बी सी जारेड विल्सन जो कि आज दो ओवर करने के चांस है और आपको थ्री डाउन बल्लेबाजी भी दे देंगे। तो यहाँ से कुछ इस तरह से डेमो टीम है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली हो, अब आपको कुछ हेल्प मिली हो। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छे तरीके से समझा पाया हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।